2024 के लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी हर मोर्चे पर कमर कसती दिख रही है। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा लोकसभा चुनाव की तैयारियों के तहत बंगाल के दौरे पर थे। सूत्रों से मिली जानकारी कहती है कि बीजेपी लोकसभा चुनाव में हर बड़े चेहरे को मैदान में उतारने की कोशिश कर रही है। सूत्र तो ये भी कहते हैं कि बीजेपी राज्यसभा के करीब 15 से 20 सांसदों को चुनाव मैदान में उतारने की योजना बना रही है। इसके लिए बीजेपी ने राज्यसभा सांसदों को इशारा भी कर दिया। इतना ही नहीं, सभी राज्यसभा सांसदों को उनकी सीट भी बता दी गई, उन पर काम भी शुरू हो गया। तो बीजेपी जिन बड़े चेहरों को लोकसभा चुनाव लड़ाने की तैयारी में है, उनमें वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, कॉमर्स मंत्री पीयूष गोयल, डॉक्टर अनिल जैन, पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी जैसे नामचीन चेहरे शामिल हैं। बीजेपी की प्लानिंग है कि बड़े चेहरों को लोकसभा चुनाव में उतारा जाए, न सिर्फ उस सीट को जीतने में आसानी हो बल्कि उसके आसपास की सीट पर भी इसका सीधा असर पड़े। इस रणनीति पर बीजेपी काम करने में जुटी हुई है। वजह यही है कि बीजेपी अपने बड़े चेहरों को चुनाव मैदान में उतारने जा रही है। आपको बता दें, इससे पहले हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में बीजेपी ये प्रयोग कर चुकी है, जिसमें केंद्र सरकार के कई मंत्रियों को विधानसभा का चुनाव लड़ाया गया, जिसका सीधा फायदा बीजेपी को मिला। उसी कड़ी में बीजेपी लोकसभा चुनाव में भी ये फॉर्मूला लागू करने जा रही है। बीजेपी जिन नेताओं को लोकसभा में लड़ाने की प्लानिंग कर रही है, उनमें धर्मेंद्र प्रधान को संभलपुर ओडिशा से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, पीयूष गोयल को मुंबई साउथ या मेरठ से लड़ाया जा सकता है, डॉक्टर अनिल जैन को फिरोजाबाद या मेरठ से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, निर्मला सीतारमण को चेन्नई से मैदान में उतारा जा सकता है, भूपेंद्र यादव को अलवर राजस्थान से चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है, अरुण सिंह को मथुरा या गाजियाबाद से उम्मीदवार बना सकते हैं, हरदीप सिंह पुरी को अमृतसर से चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है, जेवीएल नरसिम्हा को विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, बीएल वर्मा को बदायूं से चुनाव में उतारा जा सकता है, सुरेंद्र सिंह नागर को फरीदाबाद से मैदान में उतारा जा सकता है, नीरज शेखर को बलिया से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, सुधांशु त्रिवेदी को कानपुर या रायबरेली से लड़ाया जा सकता है, मनसुख मंडाविया को भावनगर से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, राजीव चंद्रशेखर को नॉर्थ बेंगलुरु या केरल की किसी सीट से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, सरोज पांडे को दुर्ग से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, वी मुरलीधरन को के, केरल के त्रिवेंद्रम से लड़ाया जा सकता है, राकेश सिन्हा को बेगूसराय से उम्मीदवार बनाया जा सकता है, Jyotiraditya Scindia को गुना या ग्वालियर से चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है, एल मुरुगन को तमिलनाडु की किसी सीट से चुनाव लड़ाया जा सकता है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।